आज हम Hyperbola के बारे में बात करेंगे। Hyperbola एक कोनिक सेक्शन है। कोनिक सेक्शन का मतलब यह होता है एक कोन और एक प्लेन। जब ये प्लेन अलग-अलग एंगल पे इस कोन को काटता है तो जो जो फिगर्स बनते हैं उनको हम कोनिक सेक्शन कहते हैं। जैसे आपका इलिप्स हो गया, जैसे आपका पैराबोला हो गया, इसी तरीके से Hyperbola है। तो जब यहां पर आप ये इस प्लेन का एंगल देखिए, इस जगह पे एक कटिंग यूं हो रही है और इस जगह पे एक कटिंग यूं हो रही है। तो अगर मैं इसको बनाना चाहूं तो आप ये भी कह सकते हैं, क्योंकि आप पैराबोला जानते हैं, तो एक पैराबोला यूं बना दीजिए और एक पैराबोला और बना दीजिए इस तरफ, बस बन गया Hyperbola. Hyperbola की दो डेफिनेशन है। पहली डेफिनेशन ये है, जो सबसे सिंपल डेफिनेशन है, कि आप किसी भी पॉइंट को लीजिए। अच्छा, ये जो हमने बनाए हैं इनका जरूर फोकस होगा, तो इसका फोकस वन मान लीजिए, इसका फो-, फोकस टू मान लीजिए। अगर आप कोई भी पॉइंट लीजिए यहां पर, इसका इससे डिस्टेंस लीजिए और इसका इससे डिस्टेंस लीजिए, इसका डिस्टेंस को डी वन कह दीजिए, इस डिस्टेंस को डी टू कह दीजिए। तो D one minus D two जो आप यहां देख भी रहे हैं, इसको मॉड इसलिए लगाया गया है कि डिस्टेंस हमेशा हम पॉजिटिव में लेते हैं। यहां पर एक पॉइंट लीजिए, इसका डिस्टेंस इससे निकालिए, इसका डिस्टेंस इससे निकालिए, इसको आप कह सकते हैं डी थ्री और इसको बोल सकते हैं डी फोर। तो D three minus D four करिए, डिस्टेंस, इसका भी मॉड ले लीजिए। तो आप देखेंगे ये और ये बराबर होंगे और ये किसी कांस्टेंट के बराबर होंगे। यही डेफिनेशन है कि the difference, the difference of any point from two focus, यानी दो फोकस से अगर हम लेंथ निकालें डिस्टेंस की भी किसी भी पॉइंट की, वो हमेशा कांस्टेंट आएंगी। इसी को हम हर एक पॉइंट जो लोकस बनेगा, हर एक पॉइंट यहां ले लीजिए, ये ले लीजिए, ये ले लीजिए, जो भी पॉइंट लेंगे वो हमेशा इस चीज को फॉलो करेगा। इसी को हम Hyperbola कहते हैं। इसकी डेफिनेशन जो होगी वो है x square by a square minus y square by b square equal one. ध्यान रहेगा, x square by a square minus y square by b square equals one. लेकिन ये एक, क्योंकि जिस तरीके से इलिप्स दो तरीके के बनते हैं, अच्छा इलिप्स के बहुत करीब है ये, ध्यान रखिएगा, ये इलिप्स के जितने भी हमने फॉर्मूले देखे हैं वो Hyperbola में बहुत सारे वैसे के वैसे ही लग जाएंगे, वैसे किए वैसे ही लग जाएंगे, तो इलिप्स के बहुत करीब है। तो इलिप्स की जो डेफिनेशन होती थी और इलिप्स की का जो फॉर्मूला होता था उसमें x square by a square plus y square by b square equals one होता था, ये इलिप्स में प्लस होता था। लेकिन यहां पर Hyperbola है, उस प्लस को माइनस कर दीजिए, x square by a square minus y square by b square equals one, ये आपके Hyperbola की इक्वेशन हुई। लेकिन क्योंकि इलिप्स भी दो प्रकार के होते हैं, एक हॉरिजॉन्टल होता है, एक वर्टिकल होता है। आपको याद होगा कि इस तरीके के इलिप्स को मैंने हॉरिजॉन्टल कहा था और इस तरीके के इलिप्स को हमने वर्टिकल कहा था। इसी तरीके से इसके भी दो अलग अलग फॉर्मूला बनेंगे, ये है, लेकिन हम इनको हॉरिजॉन्टल और वर्टिकल नहीं कहेंगे, इनको हम हॉरिजॉन्टल वर्टिकल नहीं कहेंगे, बल्कि हम इनको कहेंगे ट्रांसवर्स और कॉन्जुगेट। ट्रांसवर्स ये वाला हो गया ट्रांसवर्स, ये हो गया कॉन्जुगेट। इसको आप मान लीजिए जो हमने हॉरिजॉन्टल पढ़ा था वो है, ये आपका वर्टिकल इलिप्स जो पढ़ा था उसका उसके समकक्ष है। इसमें इंपॉर्टेंट बात यह है कि हम मान के चलते हैं, जो कि जरूरी नहीं है, बहुत सारे ऐसे क्वेश्चन आने आएंगे जो जो सेंटर यहाँ, ये जो पॉइंट मैं आपको बता रहा हूं ओरिजिन का, ये आपका जीरो जीरो नहीं होगा, लेकिन अभी हम ये जीरो जीरो मान के चल रहे हैं। तो जो जो मैंने आपको फॉर्मूला बताऊंगा अभी, वो इस जीरो जीरो को मान के ही हम लिखेंगे। तो सबसे पहली चीज आती है कि जब हम एक पैराबोला की बात करते हैं तो जब पैराबोला किस, ये एक पैराबोला बनाया, ये, ये बन गया, यहां पर ये एक्सेस पे कट कर रहा है या एक्सेस पे टच हो रहा है, तो ये जो पॉइंट है इसको हम कहते हैं वर्टेक्स। क्या कहते हैं? वर्टेक्स। तो एक वर्टेक्स ये, एक वर्टेक्स ये, तो क्या हो गया? वर्टिसेस, इसलिए इसको वर्टिसेस कहते हैं। इसकी, इसका जो फॉर्मूला है, या कहें कि इसका ये जो पॉइंट आएगा, यहां से यहां तक दूरी, यहां से यहां तक दूरी बिल्कुल बराबर, इसको हम कहते हैं ए, यहां तक हो गया माइनस ए, मतलब ये पॉइंट हुआ ए जीरो, ये पॉइंट हुआ माइनस ए जीरो, तो इसको आप plus minus a comma zero लिखेंगे, ये वर्टेक्स हो गया। अब आइए यहां पर मैंने जैसे बताया था कि कोई भी इस तरीके से पैराबोलिकल या हाइपरबोलिकल या इलिप्टिकल स्ट्रक्चर होता है, उनका जरूर एक फोकस होता है। ये जो फोकस है इसको हम F1 कहते हैं, इस फोकस को आप F2 कह लीजिए। आप देखेंगे इसका पॉइंट है c comma zero minus c comma zero, और इसको मैं लिख देता हूं ये फोकाई। अब ये फोकस से फोकाई हो गया क्योंकि दो हो गए, तो फोकस क्या हो गया इसका, क्योंकि ये एक्स एक्सिस पे है इसलिए यहां पर हो जाएगा plus minus c comma a. आपको मैं प्रूव करके दिखाऊंगा कि ये जो सी होता है, ये सॉरी जीरो, ये होगा plus minus a e comma zero, ध्यान रहेगा। इसी को आप जब वाई एक्सिस पे करेंगे तब थोड़ा सा परिवर्तन होगा। पहली चीज समझिए कि ये जो है आपकी एक्स एक्सिस पे है, बाकी फॉर्मूला मैं अभी आपको बताता हूं, वो आपको टेबुलर फॉर्म में दिखाऊंगा, लेकिन इसका जो x square by a square minus y square by b square equals one है, ये ध्यान रहेगा। अब कई बुक्स में अलग अलग तरीके से दिया हुआ है। कई बुक्स में क्या हुआ है कि जैसे ही हमने वर्ट, हम वर्टिकल पे गए या कहें हम कॉन्जुगेट पे गए, इन्होंने क्या किया, इस, इसको ऐसे ही रखा, एक्स स्क्वायर और वाई स्क्वायर को वैसे ही रखा, यहां पर इन्होंने बदल दिया इसको, इसको एक्स स्क्वायर वाई स्क्वायर को ऐसे रखा, इसको बी स्क्वायर ए स्क्वायर कर दिया। लेकिन हम जो पद्धति अपनाएंगे वो अभी मैं आपको फार्मूला में बताता हूं, लेकिन ये वर्टेक्स और फोकस यहां की जरूर बता देता हूं। वर्टेक्स इसका क्या होगा, यहां देखिए, यहां क्या था, plus minus a comma zero, इसका हो जाएगा प्लस ये zero comma plus minus a. बस परिवर्तन क्या किया, ये एक्स एक्सिस पे, ये वाई एक्सिस पे, ये वर्टेक्स वन, ये वर्टेक्स टू, ये फोकस वन, ये फोकस टू, तो फोकस क्या हो गया इसका, जीरो तो क्योंकि वाई वाई एक्सिस पे तो जीरो हो गया ये, और यहाँ पर प्लस माइनस, और जैसे मैंने बताया ये सी लिखने की आवश्यकता भी है, लेकिन मैं आपको उसको प्रूव करके दिखा दूंगा कि ये ए ई है आगे चल के। इन फॉर्मूला के बारे में मैं अभी आपसे बात करता हूं, ये सारे फॉर्मूला आपके सामने है, देखिएगा। X square by a square minus y square by b square equals one, ये रहेगा। ये है हमारा ट्रांसवर्स, टी लिख देता हूं इसके सामने। ये आपका क्या हो गया, एक ट्रांसवर्स हो गया, तो दूसरा मैंने आपको क्या बताया था, कॉन्जुगेट, सी कर दीजिए इसको। तो ये ये वो वाला हमारे पास Hyperbola है जो इस तरीके का है, और ये वाला आपके पास Hyperbola है जो इस तरीके का है। तो x square by a square minus y square by b square equal one, ये तो इसका हो गया, लेकिन इसका क्या हुआ, इसमें हमने केवल एक्स और वाई को इधर उधर कर दिया। देखिए एक्स वाई को यहां ले आइए, एक्स को यहां ले आइए, यानी ए स्क्वायर और बी स्क्वायर को परिवर्तित नहीं करना है आपको, ध्यान रहेगा। हम इसी तरीके से समझेंगे, इसी तरीके से चलेंगे। वर्टिसेस मैं आपको बता चुका था प्लस माइनस ए जीरो, इसकी जीरो प्लस माइनस ए, मैं आपको फोकाई बता चुका था plus minus a comma zero, zero comma plus minus a, centre zero zero वो भी दिखा चुका था। ट्रांसवर्स एक्सिस, ट्रांसवर्स एक्सिस इसकी जो होगी यहां से ये इतनी ए और यहां से ए कितनी होगी टू ए। इसी तरीके से जो टू बी है ये भी मैं आपको बताऊंगा कि यहां से यहां तक ये टू बी क्या होता है, इसके बारे में भी हम चर्चा करेंगे। बस अब अभी याद रखने के लिए टू बी याद रख लीजिए। यहाँ पर यहाँ पर भी टू ए टू बी ही रहेगा। एसेंट्रिसिटी थोड़ी चेंज होगी, एसेंट्रिसिटी ये इसकी होगी under root one plus b square by a square. अब आप जब यहाँ पर लाएंगे, यानी कि जब आप वर्टिकल पे जाएंगे या कहें कॉन्जुगेट पे जाएंगे, तो ये ए को बी की जगह कर देंगे, बी को ए की जगह कर देंगे, तो one plus a square by b square under root रहेगा, राइट। डायरेक्ट्रिक्स में कोई परिवर्तन नहीं है, दोनों सेम, ये भी बिल्कुल सेम रहेगा, केवल हम इसके कोऑर्डिनेट चेंज कर रहे हैं, एक्सेस चेंज कर रहे हैं, ये भी सेम, ये भी सेम, ये भी सेम, इसमें परिवर्तन है, इसमें परिवर्तन है। और ये a sec theta b tan theta, ये होगा b tan theta a sec theta. ये पैरामीट्रिक कोऑर्डिनेट्स कई कई प्रॉब्लम्स में इसकी जरूरत पड़ती है, तो इसको भी याद रखिएगा। अब मैं थोड़ा सा एक एक चीज और ऐड कर देता हूं कि कई जगह पे ये जो वर्टिकल है उसको इस तरीके से दिखाया जाता है, यानी इसमें क्या किया, y square by b square minus x square by a square equals one, इस तरीके से बताने की कोशिश की है। तो थोड़ा सा इसमें चीजें बदल जाएंगी, यहाँ जो ए था बी हो जाएगा, यहाँ जो ए था बी हो जाएगा, यहाँ बी जो है ए हो जाएगा। ये दोनों चीजें सेम रहेंगी क्योंकि वो तो डिस्टेंस है या कहें एसेंट्रिसिटी है, तो, तो रेशियो होता है तो वो सेम आएगा। ये ए है, ये बी हो जाएगा, ये ए बाई ई है, ये बी बाई ई हो जाएगा। जैसे यहाँ पर ए से ये b tan theta a sec theta था, इस जमान इस समय ये a tan theta b sec theta हो जाएगा। ये परिवर्तन के बारे में हम चर्चा करेंगे। तो में आज हम बात करेंगे, आपको याद होगा मैंने बताया था x square by a square minus y square by b square equals one, ये इक्वेशन होती है एक Hyperbola की। और दूसरी चीज भी बताई थी कि एक डेफिनेशन होती है इसकी कि Hyperbola में कोई भी पॉइंट ले लीजिए, इसका डिस्टेंस दो फिक्स पॉइंट है, इसको आप फोकस वन कह दीजिए, इसको फोकस टू कह दीजिए। अगर ये डिस्टेंस निकाले जाए और उनका डिफरेंस लिया जाए, यहां पर ले लीजिए चाहे तो इसका इससे डिस्टेंस, इसका इससे डिस्टेंस और दोनों का डिफरेंस निकालें तो ये कांस्टेंट आता है।
ये एक डेफिनेशन है Hyperbola की, लेकिन हम एक दूसरी डेफिनेशन भी इसकी आज बताएंगे। मैंने आपको बताया था कि दो तरीके के हमारे Hyperbola होते हैं। जिस तरीके से इलिप्स हमारे पास दो तरीके के होते थे, एक्सिस डिपेंडेंट होता था, तो ये आपका ट्रांसवर्स हो गया जो हमारा हॉरिजॉन्टल, हॉरिजॉन्टल इलिप्स हुआ करता था। अच्छा, इलिप्स इस, इस इलिप्स के साथ इक्वेट इसलिए कर रहा हूं क्योंकि बहुत सारे फार्मूला जो है वो इलिप्स जैसे आपको दिखेंगे। ये कॉन्जुगेट होता है क्योंकि ये वर्टिकल इलिप्स होता है, वर्टिकल क्योंकि ये वाई एक्सिस पे है। तो ये जो फॉर्मूला कहाँ से आता है इसी के बारे में आज चर्चा होने वाली है। ये सारी चीज़ें आप, क्योंकि मैं जो जो करूंगा उससे आपको क्लियर हो जाएगा कि ये चीज़ें आई कहाँ से है। Ultimately we will like to devise this equation, हम चाहेंगे कि ये इक्वेशन निकल के आए। ये, ये आपको डायग्राम बहुत ध्यान से देखना है क्योंकि यही डायग्राम मैं कई बार यूज करने वाला हूं या इस, इस पे दोबारा लौटूंगा। और सबसे शुरुआती बात कहूंगा कि कोई भी conic section, any conic section, किसी भी कोनिक सेक्शन की एक ही डेफिनेशन होती है कि उसका मूवमेंट, उन पॉइंट्स का मूवमेंट सच that, यानी कि एक ये पॉइंट मान लीजिए मूव कर रहा है, ये इस तरीके से मूव कर रहा है कि यहां पर एक फिक्स पॉइंट हो गया, इसको आप चल लीजिए फोकस कर लीजिए, एस कह लीजिए, फोकस कर लीजिए। तो ये जो पॉइंट है इस तरीके से मूव कर रहा है कि ये एक लाइन हो गई, इस पॉइंट का डिस्टेंस इस फोकस से और इस पॉइंट का डिस्टेंस इस लाइन से, इस लाइन से, यानी इसको अगर मैं अगर P कह दूं और इसको मैं M कह दूं, इस ये हो गई डायरेक्ट्रिक्स और ये हो गया फोकस। तो ये जो डिस्टेंसेस हैं, यानी कौन सा डिस्टेंस मैं बता रहा हूं उसका रेशियो लेते हैं, कौन सा डिस्टेंस, ये P S by P M, या अगर एसेंट्रिसिटी के बारे में बात करें, क्योंकि एसेंट्रिसिटी एक बहुत इंपॉर्टेंट फैक्टर है डिसाइड करने के लिए कौन सा कॉनिक सेक्शन होता है, तो इसके लिए हम क्या करेंगे, ये डिस्टेंस पहले लेते हैं एस पी, ये वाला डिस्टेंस, और ये दूसरा डिस्टेंस क्या हो गया पी एम, ये बराबर ई होता है। ध्यान रहेगा, अगर एसेंट्रिसिटी, एसेंट्रिसिटी अगर वन है तो ये ही फिगर बन जाएगा पैराबोला, एसेंट्रिसिटी अगर लेस देन वन है तो यही फिगर बन जाएगा, मतलब जो इसका फिगर बनने वाला है ऐसे करके, ये जो पॉइंट मूव करेगा हमेशा ये कंडीशन फॉलो करेगा कि भाई इनका रेशियो ई के बराबर हो, ई बराबर वन है तो पैराबोला, ई लेस देन वन है तो ये बन जाएगा इलिप्स, और ई ग्रेटर देन वन है तो ये आज की बात जो हम कर रहे हैं ये बन जाएगा Hyperbola. ध्यान रहेगा आपको, ये यही डेफिनेशन हम लेके आने वाले हैं। तो थोड़ा कंस्ट्रक्शन करूंगा मैं इसमें, उस कंस्ट्रक्शन से आप समझ जाएंगे कि हम क्या करने वाले हैं। सबसे पहले हम क्या करते हैं कि हमें यह पता है कि हमारा एक, एक पॉइंट है फोकस, ये पॉइंट है फोकस, और एक लाइन है, उस लाइन को बना देते हैं, ये डायरेक्ट्रिक्स है, इन्हीं दोनों से सब कुछ होना है। तो आप यहां पर देखिएगा, एक जो ये Z वाली लाइन है, Z के लाइन है, और ये S फोकस है, Z के लाइन है। तो इसी तरीके से कंस्ट्रक्शन करते हैं, काम करते हैं, यहां से परपेंडिकुलर एक लाइन ड्रॉप कर देते हैं इस पे, इसको हम कहते हैं S, इसको Z और ये कह देते हैं K पॉइंट है, ये पॉइंट K हो गया। अब ये जो के एस है, अगर मैं कहूं कि मेरे पास एक लाइन है के एस और इसको हम डिवाइड करना चाहते हैं ई इज टू वन, अगर मैं कहूं कि इसको मैं डिवाइड करना चाहता हूं इंटरनली और एक्सटर्नली, तो अगर यहां पर एक पॉइंट बना दिया जाए मान लीजिए इस जगह पे, तो ये पॉइंट आएगा जिससे एस ए ई और ये ए के one, E is to one. आपको इंटरनल इंटरनली और एक्सटर्नली डिवाइड करना आता है ना, हम पहले आपकी लाइंस स्ट्रेट लाइंस में पढ़ चुके हैं। तो कहने का मतलब यह है कि यहां पर मैं एक पॉइंट ऐसा बना रहा हूं जो इसको इंटरनली अंदर अंदरूनी तरीके से डिवाइड करता है, ई इज टू वन, ध्यान रही, रहेगा, ई एसेंट्रिसिटी होती है। तो इसको कैसे लिख देंगे, पहली चीज एस ए बाय ए के, यानी ये डिस्टेंस बाय ये डिस्टेंस हो गई ई इज टू वन। तो इससे क्या मिलेगा, एस ए बराबर ई इंटू ए के। ये पहली आपकी इक्वेशन हो गई, ध्यान रहेगा, ये पहली हो गई। दूसरी, अब मैंने इंटरनली इसको डिवाइड किया था, अब एक्सटर्नली करेंगे तो इसको थोड़ा सा और आगे बढ़ा दीजिए, यहां तक जगह है तो मैं यहीं पे कर देता हूं। ये जो पॉइंट है, ये पॉइंट, इसको मैं कह रहा हूं ये पॉइंट हो गया ए डैश, ए डैश, यानी कि एस और के को इस लाइन, इसी लाइन को एस के को हमने डिवाइड किया एक्सटर्नली, तो हम इसको आगे बढ़ाएंगे, कोई यहाँ ए डैश पॉइंट मिल गया हमें। किस तरीके से मिला कि एस ए डैश, यानी कि ये पूरा का पूरा यहां से यहां तक बाय ये S A dash by A dash के, यहां से यहां तक पूरा S A dash by A dash के, ये ये हो गया is to one. External internal अगर आपको नहीं आता है तो थोड़ा रिविजिट करिएगा, क्योंकि उसके बगैर ये चीज आप समझ नहीं पाएंगे। तो इससे क्या मिल गया, दूसरी इक्वेशन से हमें मिल गया एस ए डैश बराबर ई ए डैश के टू, राइट। चलिए इससे दो चीज निकाल के लाऊंगा मैं और आपको समझ में आ जाएगा कि सारे ये जो अलग अलग पैरामीटर्स है कैसे निकल के आते हैं। तो पहली कंडीशन हम क्या करते हैं, पहली कंडीशन हम करेंगे ये दो और एक को जोड़ देते हैं, मतलब टू और वन इक्वेशन को जोड़ देते हैं, इन दोनों को मैं जोड़ रहा हूं, तो क्या बनेगा S A plus S A dash बराबर बनेगा E A K plus E A dash K। Clear है? इस एस ए की जगह क्या लिख सकते हैं आप, अब देखिए ध्यान से, एस ए की जगह लिख सकते हैं हम सी। अच्छा एक और चीज इसमें, एक और चीज मैं लाने की कोशिश करूंगा। देखिए हम क्या कर रहे हैं कि एक सी पॉइंट ले ले रहे हैं, एक सी पॉइंट ऐसे ले ले रहे ले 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 रहे हैं कि हमारा यहां से यहां तक कितना है ए डैश, मैं यहां पर एक सी पॉइंट ले रहा हूं, सेंटर मान लेते हैं ए डैश का, यहां से भी एक लाइन मान लेते हैं, यह अल्टीमेटली हमारा सेंटर रहेगा, मतलब आगे जब हम देखेंगे तो सेंटर रहेगा। तो सी पॉइंट मान लिया, मैंने केवल क्या किया है, ए डैश का एक सेंटर पॉइंट निकालने की कोशिश की है और ये इसको सी कहा है, तो ये सी कह दिया। यहां से यहां तक की दूरी मैंने कहा ये ए है, और यहां से यहां तक क्योंकि बराबर दूरी की है इसको ए कह दिया। तो कहने का मतलब क्या हुआ, हमने कहा ए ए डैश को मैंने मान लिया टू ए, तो इससे सी मिडिल पॉइंट आ गया, ये सी मिडिल पॉइंट है, तो इसका मतलब यहां से सी ए इतना डिस्टेंस, यहां से इतना डिस्टेंस सी ए डैश बराबर कितने किस, किसके हो जाएगा, ए के बराबर, ये ए ये ए, और दोनों को जोड़ दीजिए, C A plus C A dash, ये आपका टू ए के बराबर आ जाएगा, या कहे कि ए डैश ए ये ये टू ए के बराबर हो जाएगा। ओके, तो हमने क्या किया, दूसरी और पहली इक्वेशन को जोड़ा, S A plus S A dash आ गया। अब एस ए को क्या लिख सकते हैं आप, अब आप ध्यान से देखिए, ये एस ए को मैं क्या लिख सकता हूं, एस ए को लिख सकता हूं पूरा यहां से आप सी एस ले लीजिए और उससे सी ए को घटा दीजिए तो ऐसे आ जाएगा, समझ रहे हैं। पूरा सी एस यहां से यहां तक ले लीजिए और उससे आप ये सी ए हटा दीजिए तो ऐसे आ जाएगा, वही तो लिखना है, तो माइनस सी ए कर दीजिए प्लस एस ए डैश को क्या लिख सकते हैं, जो एस ए डैश है इसमें हम कह सकते हैं कि सी एस तक तो आइए यहां से यहां तक, और साथ में आप ये सी ए डैश जोड़ दीजिए तो एस ए डैश बन जाएगा, तो C S plus C A dash हो गया ये बराबर ई। अब ए के को क्या लिख सकते हैं हम, ई मैंने कॉमन ले लिया दोनों से, ए के को क्या लिख सकते हैं, ए के को देखिए यहां से यहां तक, ये यहां से यहां तक, ए के को क्या लिख सकते हैं, सी ए माइनस सी के, मतलब पूरा सी ए ले लीजिए, इससे सी के घटा दीजिए, इसको सी ए माइनस सी के लिख सकते हैं, प्लस ए डैश के को क्या लिख सकते हैं, ए डैश के यहां से यहां तक आपको लेना है इधर से, तो ए डैश के, के को क्या लिख सकते हैं, यहां से यहां तक सी ए डैश हो गया प्लस सी ए डैश ले लिया तो यहां से यहां तक कितना हो जाएगा सी के, ठीक है, तो ये ए डैश के हो जाएगा सी के। ओके, अब आप देखिएगा क्या मिला आपको, सी ए, सी ए और सी ए डैश तो यहां से कैंसिल हो गया, यहां से मिला आपको टू सी एस बराबर, यहां से क्या कैंसिल हो गया, सी के और सी के कैंसिल हो गया, तो इससे मिला ई इंटू सी ए और C dash, C A dash बराबर है ए के बराबर, तो ये ए, ये ए, ये ए, ये ए, तो कितना होगा टू ए, तो टू ए कर देते हैं इसको, यहां से टू काट दीजिए, यहां से टू काट दीजिए, सी ए, ये जो सी ए है ये नहीं टू काटा है, तो सी ए किस, सी, सी एस किसके बराबर हो गया, ये ई है और ये ए है, ए ई, ठीक है, सी एस ए ई आ गया। यानी कि आप अगर सेंटर से फोकस के डिस्टेंस लेंगे तो ये ए ई कॉमा जीरो आएगा। पहली चीज क्लियर हो गई, और हमें ये फोकस का पॉइंट चाहिए था, ये हमें मिल गया। मैंने कहा था हमें दो पॉइंट चाहिए होते हैं, मैंने आपको बताया था कि हमें या ये चीज चाहिए और ये डिस्टेंस चाहिए, या फिर ये डिस्टेंस मिल जाए और ये पॉइंट मिल जाए तो हमारा काम बन जाएगा। तो एक चीज तो मैं ले आया, कौन सी चीज आ गई हमारी, ये पॉइंट आ गया यहां से। अब आप देखिएगा कि मैं दूसरा काम कर रहा हूं, बिल्कुल सेम एग्जैक्टली सेम चीज चलेगी। दूसरा हम काम कर रहे हैं, दूसरे और पहले को सब्ट्रैक्ट कर रहे हैं, यानी कि ये जो सेकंड और वन है, मतलब एक को दो में से घटा दीजिए, एक को दो में से घटा दीजिए, तो क्या मिलेगा? हम क्या करेंगे, ये S A dash minus S A बराबर E A dash K minus A K. तो ये एस ए डैश आया। एस ए डैश क्या था आपको याद होगा, हमने एस ए डैश क्या लिया था, C S plus C A dash, C S plus C A dash minus S A क्या लिखा था आपको याद होगा, C S minus C A बराबर ई इंटू ए डैश के क्या था, ए डैश के हमने लिखा था C A dash plus C K, C A dash plus C K minus, और ए डैश के हो गया था, ए के क्या लिया था, C A minus C K, C A minus C K. अब इसको खोल देते हैं, होगा C S plus C A dash minus C S plus C A बराबर E C A dash plus C K minus C A plus C K. तो इसे ये हटा दीजिए, ये हटा दीजिए, कितना आया आपका C A dash plus C A, C A dash और सी ए तो बराबर ही है, है ना, ये ए है ये ए है, तो ये तो टू ए के बराबर हो गया, बराबर ई इंटू, अब इससे क्या घटेगा, ये दोनों घटा दीजिए, हटा दीजिए, सी के सी के बना, तो सी के सी के टू सी के हो गया, ये ये सी के सी के टू सी के हो गया, तो इंटू टू सी के, तो इससे क्या बनता है आपका, टू टू हटा दीजिए, सी के आया ए बाई, इसको यहां ले आइए ए बाई, तो एक तो ये मिल गया और एक ये मिल गया। अब देखिए सी के क्या है, सी के मतलब यहां से यहां तक, मतलब सेंटर से इसकी दूरी जो डायरेक्ट्रिक्स की दूरी है वो ए बाई ई है, मतलब इसका पॉइंट क्या हुआ, अगर मैं इसको जीरो जीरो ले लूं सी को, तो ये आएगा A by E zero. Okay clear, ये दोनों पॉइंट हमें चाहिए थे, दोनों पॉइंट मिल गए। अब मैं आपको वापस ले जा रहा हूं जहां से मैंने डिस्कशन शुरू किया था, ये आपको क्लियर समझ में आ गया ना। अब आइए, मैंने आपको शुरुआत में बताया था कि हम क्या करने वाले हैं। एस जो पहली पहली चीज मैंने बताई थी, एक पॉइंट हम पी ले ले रहे हैं, उसका डिस्टेंस इस फोकस से और उसका डिस्टेंस इस डायरेक्ट्रिक्स से, उसका डिस्टेंस इस डायरेक्ट्रिक्स से, यही तो चाहिए हमें। तो S P by P M, ये S P by P M ये मैंने बताया था ई के बराबर होना चाहिए, तो S P equals E P M हो गया। हम्म, और अभी अभी मैंने आपको बताया कि ये जो पॉइंट है ए ई कॉमा जीरो है, मैंने निकाल लिया था, है ना। और यहां से यहां तक ये जो सेंटर है, यहां से यहां तक भी डिस्टेंस हमने निकाल लिया था, कितना था यहां से यहां तक, ये जो पॉइंट था, अगर मैं यहां लिख दूं तो ये A by E comma zero था, यहां पर भी आप देख रहे हैं फिर से समझिए, ये जो पॉइंट है ये ए बाई ई जीरो है ना, तो ये इसकी बात कर रहा हूँ सी के। अगर मैं कोई भी x y x y point यहाँ लेता हूँ तो इसका मतलब यहाँ से यहाँ तक पूरा एक्स होगा, ठीक, ये यहाँ से यहाँ तक पूरा एक्स होगा, एक्स। लेकिन हमें तो ये डिस्टेंस निकालनी है क्योंकि ये डायरेक्ट्रिक्स से डिस्टेंस, ये इसको हम एम मान रहे हैं और ये हमारा पी पॉइंट है, ये डिस्टेंस चाहिए। यहाँ से यहाँ तक पूरा एक्स हो गया, मैं दोबारा समझाऊंगा, चिंता की बात नहीं है। और यहाँ से यहाँ तक ए बाई ई निकाल चुके हैं, तो अगर मुझे केवल इतना डिस्टेंस निकालना हो, और वही तो चाहिए, ये डिस्टेंस चाहिए, यहाँ से यहाँ तक पूरा एक्स, यहाँ से यहाँ तक ए बाई ई, तो इतना चाहिए, तो क्या होगा, A x minus A by E. Clear है? फिर से बताऊंगा आपको। देखिए मैं ये कह रहा हूं कि इस सेंटर से लेकर अगर मैंने एक्स वाई ले लिया तो ये जीरो जीरो है, तो यहां से यहां तक पूरा हुआ एक्स, पूरा डिस्टेंस एक्स, लेकिन हमें तो केवल परपेंडिकुलर डिस्टेंस चाहिए, केवल इतना डिस्टेंस चाहिए। तो यहां से यहां तक पूरा एक्स और यहां से यहां तक ए बाई ई, तो ये अगर एक्स है और ये ए बाई ई है तो ये डिस्टेंस कितना होगा यहां से यहां तक, x minus A by E. Okay clear. तो एस पी क्या होगा, इन दोनों का ये एक्स वाई है और ये ए ई कॉमा जीरो है, तो एक्स वाई और ए ई कॉमा जीरो से डिस्टेंस निकाल लीजिए, तो इसका डिस्टेंस फॉर्मूला लगा देते हैं। अच्छा पहले मैं क्या करता हूँ, दोनों को स्क्वायर कर देता हूँ ताकि रूट से हमें ना, ना डील करना पड़े। दोनों को स्क्वायर कर देते हैं, एस पी स्क्वायर बराबर ई स्क्वायर पी एम स्क्वायर। तो एस पी स्क्वायर क्या हुआ, ये हुआ एक्स माइनस ए ई, मैं डिस्टेंस फॉर्मूला लगा रहा हूँ, एक्स माइनस ए ई का whole square plus y minus zero का होल स्क्वायर, इसको वाई स्क्वायर लिख देता हूँ, बराबर ई स्क्वायर तो है ही, और ये पी एम स्क्वायर, और पी एम स्क्वायर मैंने आपको बताया अभी एक्स माइनस ए ई है होल स्क्वायर, राइट। इसको करेंगे थोड़ा रीअरेंज, और ये मैं आपको इलिप्स के समय बता चुका हूं, तो मैं इसको डायरेक्ट लिख देता हूं आपके सामने क्या आने वाला है, x square by A square minus y square by A square E square minus one बराबर वन। इसको रीअरेंज करेंगे बिल्कुल यही आएगा, और इसको हम मान रहे हैं ये बी स्क्वायर बराबर A square E square minus one. Clear है? ये आपकी हो गई इक्वेशन इलिप्स की, x square by A square minus y square by B square equals one. ध्यान रहेगा, ये आपकी इलिप्स की इक्वेशन हो गई। इस तरीके से मैं लेके आया हूं, इसको थोड़ा सा रीअरेंज करना है बस, है ना, ये हम इलिप्स में कर चुके हैं इसलिए मैंने थोड़ा स्किप किया है, वरना थोड़ा सा और टाइम लग जाएगा। ये स्टैंडर्ड फॉर्म है, ध्यान रहेगा, ये स्टैंडर्ड फॉर्म है। तो अगर मान लीजिए आपको x निकालना हो, y निकालना है, तो क्या करेंगे आप, x निकालना है तो आप क्या करेंगे, ये हो जाएगा प्लस माइनस, इसी से निकल के आएगा a by b under root y square plus b square. अगर आपको x निकालना है, x तो निकाल लिया, y निकालना है तो क्या आएगा, plus minus b by a Under root x square minus a square. ये दोनों चीज है। इसमें सिमेट्री भी है, एक दूसरा भी आएगा, सिमेट्री भी है और आपका ओरिजिन भी है इसमें जीरो जीरो, इसमें इंटरसेक्शन है इस एक्सिस का, इसमें रीजन आप देख रहे हैं, दो रीजन आपको मिल रहे हैं। तो इसके बारे में जो अगली चर्चा है उसमें हम देखेंगे वर्टिसेस क्या है, उसमें हम देखेंगे जो डायरेक्ट्रिक्स क्या है और एसेंट्रिसिटी कैसे निकलेगी, लेंथ क्या है लेटेस्ट रेक्टम का, फोकल डिस्टेंस क्या है पॉइंट के, और इसी डायग्राम को हम ध्यान में रखेंगे। और फिर मैं आपको ये भी बताऊंगा कि कॉन्जुगेट पैराबोला क्या होता है। एक एक एलिमेंट जो Hyperbola के होते हैं उसको देखेंगे। सबसे पहले यहाँ देखिएगा, इसे कहते हैं इक्वेशन, ये हम डिराइव कर चुके हैं ऑलरेडी, लेकिन अगर आप डिराइव नहीं, उसमें इंटरेस्टेड नहीं है तो यहाँ पर भी आपका इनके अलग अलग एलिमेंट्स को जानना जरूरी है। पहली चीज इसमें आती है वर्टिसेस। वर्टिसेस मैं क्यों कह रहा हूं, क्योंकि वर्टेक्स एक होता है, लेकिन एक से ज्यादा जब वर्टेक्स होते हैं तो वर्टिसेस कहते हैं। ये जो आप पॉइंट देख रहे हैं यहां पर, यहां पर बेसिकली ये बना तो यही है, ये लाइनें तो हमने खुद ही बना दी है। ये हो, ये जो शेप है, इसी शेप को हम Hyperbola कहते हैं। लेकिन जहां पर हमने एक एक्सेस यू डाली और यहां हमने कहा कि ये एक हमारी इमेजिनरी कोऑर्डिनेट एक्सेस पे ये जो दोनों पॉइंट बन रहे हैं इसी को हम वर्टिसेस कहेंगे, और इसको हम मान के चलते हैं जीरो जीरो फिलहाल। ये पॉइंट जो होगा यहां से यहां तक ए, इसीलिए इसको ए कॉमा जीरो मिल रहा है, और ये है यहां से भी ए, तो इसको माइनस ए कॉमा जीरो मिल रहा है। तो वर्टिसेस क्या हो गई, प्लस माइनस, दोनों को एक साथ लिख देता हूं, ये वर्टिसेस हो गई। ध्यान रहे कि यहां से यहां तक दूरी होती है टू ए। अगर आपको याद होगा कि इलिप्स में भी कुछ इस तरीके से था कि हमने इलिप्स बनाया, उसको एक कोऑर्डिनेट एक्सेस में रखा और यहां से यहां तक हमने कहा कि ये टू ए डिस्टेंस है, यानी कि मेजर एक्सिस है, तो फिर माइनर एक्सिस भी होनी चाहिए, है ना। तो अब यहां पर थोड़ी सी तब्दीली होती है Hyperbola में। इसको हम यहां से यहां तक जो लाइन जा रही है, यानी कि अगर इस फिगर में देखें तो ए डैश ए, तो ए डैश ए, इसको मैं ट्रांसवर्स और कॉन्जुगेट एक्सेस बता रहा हूं आपको। तो इसमें जो ए डैश ए है वो आपकी ट्रांसवर्स, ट्रांसवर्स एक्सिस है, और इसकी लेंथ कितनी है यहां से यहां तक टू ए, जो कि मैंने यहां भी बताया आपको, यहां से यहां तक टू ए लेंथ है, टू ए टू ए। अब इसके परपेंडिकुलर एक लाइन बनाई जाएगी यहां से यहां तक ऐसी, और हम यहां से एक पॉइंट मार्क करेंगे बी और एक पॉइंट मार्क करेंगे बी डैश, और ये पॉइंट अगर सी है, जैसे ये सी है, यहां हमने कहीं बी मार्क किया, यहां बी डैश किया, तो ये सी बी बराबर सी बी डैश, और ये बराबर होगा यहां से यहां तक बी और यहां से यहां तक बी। बिल्कुल सेम सिमिलैरिटी में यहां जो हमने इलिप्स में देखा था, ये बी था, ये बी था, तो टू बी हो गया था, तो सी बी सी बी डैश, तो यही जो है यहां से यहां तक टू, टू बी का जो डिस्टेंस है और लाइन जो ट्रांसवर्स के परपेंडिकुलर है, इसी को हम बोलते हैं कॉन्जुगेट एक्सिस।
राइट। इसी को हम बोलते हैं कॉन्जुगेट एक्सिस। अब हर एक पैराबोलिक या फिर कहें इलिप्टिकल या हाइपरबोलिक, इनके लिए फोकस होता है। फोकस यानी अगर मान लीजिए इनफाइनाइट से अगर लाइट आ रही है तो वो कहाँ जाके आपकी पास होगी ऐसे, राइट। तो इसको हम फोकस बोलते हैं। ये दो फोकस हैं इसमें, और फोकस को हमने प्रूव किया था कि ये किसके बराबर होता है। जैसे यहाँ c comma zero minus c comma zero दिया हुआ है, लेकिन जो फोकस है, जैसे ये एस पहला फोकस है, इसको F, S focus one, F one कह दीजिए, इसको आप एफ टू कह दीजिए। तो जो फोकस है, अब क्योंकि दो है, इसको फोकाई कहेंगे या फोसाई कहेंगे, ठीक है, दो हैं ये, इसीलिए ये टू फोकस, इसलिए फोकाई कह रहे हैं। इसमें जो कोऑर्डिनेट्स पॉइंट होंगे, अगर इसको जीरो जीरो मान के चल रहे हैं, तो ये जो सी कॉमा जीरो देख रहे हैं वो क्या होगा, ए ई कॉमा जीरो। इसी तरीके से ये पॉइंट क्या होगा, minus A E comma zero, तो दोनों को एक साथ लिख देते हैं, plus minus A E comma zero, ये फोकाई हो गई। अब हम आते हैं डायरेक्ट्रिक्स पे। आपको याद होगा मैंने बताया था कि कोई भी पॉइंट अगर आप यहां लें, कोई भी पॉइंट लें, तो उसका इससे डिस्टेंस, एक लाइन से डिस्टेंस, वो लाइन मैं यहां बनाता हूं, मतलब इसका इस पॉइंट का यहां से डिस्टेंस और इसी पॉइंट का इस फोकस से डिस्टेंस, इसका रेशियो जो होता है वो एसेंट्रिसिटी के बराबर होता है, और यही डेफिनेशन भी होती है। तो ये जो डायरेक्ट्रिक्स है ये क्या होती है, यहां से हम जीरो जीरो लें तो यहां मैंने प्रूव किया था ये ए बाई ई होता है, तो A by E comma zero, यहां minus A by E comma zero, तो डायरेक्ट्रिक्स की इक्वेशन हो गई plus minus A by E comma zero, ये डायरेक्ट्रिक्स हो गई, ठीक है। इसके अलावा एक और चीज आती है सेंटर। सेंटर आप फिलहाल तो इसको जीरो जीरो मानिए, लेकिन अगर आपका एच के सेंटर है, कोई और सेंटर है, तभी मैं आपकी इसकी इक्वेशन बताऊंगा। फिलहाल मैं आपको बताता हूं कि एसेंट्रिसिटी कैसे निकालते हैं, एसेंट्रिसिटी कैसे निकल के आती है इसकी। तो एसेंट्रिसिटी इसकी इस तरीके से निकलती है, एसेंट्रिसिटी ई से रिप्रेजेंट करते हैं इसको। तो ये इक्वेशन तो आपके सामने है ही, ये इक्वेशन आपके सामने x square by A square minus y square by B square equals one. और इस इक्वेशन में मैंने आपको बताया था कि जो बी स्क्वायर होता है ये होता है A square E square minus one, याद है आपको? तो अगर हम ई स्क्वायर को निकालना चाहें तो कैसे करेंगे, मैं थोड़ा इसको रीअरेंज कर रहा हूँ। बी स्क्वायर बराबर A square E square minus one, तो इसके लिए यहां पे इसको कर दिया जाए B square by A square equals E square minus one, one को यहां ले आया जाए तो ई स्क्वायर बराबर one plus B square by A square, यानी ई स्क्वायर बराबर A square plus B square by A square, okay. तो अगर ई निकालना है तो आप क्या करेंगे, या फिर इस, इसको यहीं पे छोड़ दीजिए, इसको यहीं छोड़ दीजिए, इसको करने की जरूरत नहीं है क्योंकि यहीं पे मैं बता दूंगा आपको। वन प्लस हम क्या करते हैं, यहाँ से फोर इस बी स्क्वायर को, बी स्क्वायर और आई स्क्वायर को फोर फोर से मल्टीप्लाई कर देते हैं केवल इस टर्म को, तो ये हो जाएगा four B square by four A square, इसको आप टू बी होल स्क्वायर लिख सकते हैं और two B two A whole square लिख सकते हैं। तो टू बी क्या होता है, अभी अभी मैंने आपको बताया ये कॉन्जुगेट एक्सिस होती है, तो सी ए कर देता हूँ, conjugate axis whole square by transverse axis whole square under root. ये एसेंट्रिसिटी का फॉर्मूला आप यूज करेंगे, ई बराबर under root one plus conjugate axis और ट्रांसवर्स एक्सिस, इसको आप टू बी स्क्वायर भी कह सकते हैं, टू बी होल स्क्वायर और टू ए होल स्क्वायर। ये चीज हो गई। अब हम निकालने की कोशिश करेंगे लेंथ किसकी, लेटस रेक्टम की। लेटस रेक्टम क्या होता है, अब यहां पर फिगर में आ जाइए, एक लाइन जो पैरेलल है वाई एक्सिस के इस फिगर में और जो पास हो रही है फोकस से, तो ये भी फोकस से पास हो रही है, ये भी पैरेलल है वाई एक्सिस से, तो ये दो इसकी लेटस रेक्टम होगी। यानी कि अगर मैं ऐसे लाइन बनाऊं तो ये लेटस रेक्टम होती है, तो यहाँ और यहाँ इसकी लेंथ हम इंटरेस्टेड रहते हैं निकालने में। तो हमारे पास ये फॉर्मूला तो है ही, राइट, ये फॉर्मूला तो है ही। अगर मुझे ये पॉइंट निकालना है, ये वाला पॉइंट, तो यहाँ से यहाँ तक अगर मैं जाऊं तो मुझे ये तो पता है इसका एक्स कोऑर्डिनेट कितना है, यहाँ से यहाँ तक फोकस का ए ई है, तो एक्स कोऑर्डिनेट तो मुझे पता है ए ई है। इसका वाई कोऑर्डिनेट यहाँ से यहाँ तक की लेंथ मुझे नहीं पता, तो इसको मान लेते हैं एस एल, एस एल मान लेते हैं इस फिगर के हिसाब से। तो अब एस एल हो गया ये पॉइंट, देखिए ए ई कॉमा एस एल ये पॉइंट हो गया, लेकिन ये पॉइंट पैराबोला पे लाई कर रहा है, तो इस पैराबोला के, के अंदर रख सकते हैं, यानी एक्स की जगह मैं ए ई रखता हूं माइनस वाई की जगह वाई रख सकते हैं या एस एल रख सकते हैं, क्योंकि एस एल की लेंथ चाहिए बी स्क्वायर बराबर वन। तो इससे क्या बनेगा, एस एल स्क्वायर बराबर B square E square minus one, क्योंकि आप जानते हैं बी स्क्वायर बराबर A square E square minus one होता है। और अगर मैं ई स्क्वायर माइनस वन को लिखना चाहूँ तो ई स्क्वायर माइनस वन की जगह मैं B square by A square लिख सकता हूँ, है ना। तो इस ई स्क्वायर माइनस, ये जो E square E square minus one है, इसकी जगह हम B square by A square लिख सकते हैं। तो यहाँ पर हम लिख सकते हैं बी स्क्वायर, इसकी जगह B square by A square, ठीक है। तो B square by A square आ गया ये एस एल स्क्वायर, तो ये हो सकता है बी की पावर फोर और ये हो गया ए स्क्वायर, ये क्लियर हो गया। तो अगर एस एल निकालना चाहें तो इसका आपको अंडर रूट करना पड़ेगा, तो इसे निकल के आएगा बी स्क्वायर बाय ए, ठीक। तो यहां से यहां तक जो हमको वाई लेंथ मिल गई, ये है, ये है बी स्क्वायर बाय ए, तो ये भी लेंथ इसी तरीके से सिमेट्री से बी स्क्वायर बाय ए होगी। तो इस पूरे की लेंथ कितनी हो जाएगी, two B square by twice कर दीजिए, टू बी स्क्वायर बाय ए। ये जो टू बी स्क्वायर बाय है, ये ये इलिप्स की भी यही, यही लेटस रेक्टम की लेंथ थी, राइट। एक और चीज इसमें बताना चाहूंगा जिसे हम कहते हैं फोकल डिस्टेंसेस। क्या कहते हैं, फोकल डिस्टेंसेस। तो फोकल डिस्टेंसेस क्या होते हैं, कोई भी एक पॉइंट लीजिए, कोई भी एक पॉइंट ले लीजिए यहां पर, इसकी दूरी इस फोकस से और इसी पॉइंट की दूरी इस फोकस से, इसी को हम फोकल डिस्टेंस कहते हैं। ठीक, तो अगर मैं ये पी पॉइंट लूं, कोई भी पॉइंट लूं, और ये हमारे पास एस है, ये एस डैश है, तो एक जो आपको एक्सप्रेशन बताने जा रहा हूं ये बिल्कुल दिमाग में बिठा लीजिए, जो कि डेफिनेशन भी है Hyperbola की। Hyperbola की डेफिनेशन कहती है कि अगर आप ये डिस्टेंस लें एस डैश पी, इसको आप डी वन मान लें और इस डिस्टेंस को डी टू मान लें, जिसको मैं कह रहा हूं एस पी, कहने का मतलब मैं D one minus D two. और मैंने आपको शुरुआत में बताया था, अगर आपने फॉलो किया हो, ये जो डिस्टेंस का डिफरेंस होता है ये हमेशा कांस्टेंट होता है, यही डेफिनेशन होती है Hyperbola की। तो ये कितना डिस्टेंस होता है, टू ए। बस ये ध्यान रखिएगा। इसके लिए आपको कुछ करना नहीं है, हम अगर आप यहां से प्रूव करना शुरू करेंगे थोड़ा सा इसमें टाइम लग जाएगा, लेकिन आपके दिमाग में बस ये टू ए बैठना चाहिए, जो कि ट्रांसवर्स एक्सिस के बराबर है, ट्रांसवर्स एक्सिस के बराबर है। ओके, अब जरा आते हैं, आपको लेके चलते हैं कॉन्जुगेट। ये जो है कॉन्जुगेट Hyperbola, इसको बोलते हैं वर्टिकल Hyperbola तो नहीं बोलते हैं, कॉन्जुगेट Hyperbola बोलते हैं इसमें। तो ये जो कॉन्जुगेट का मतलब क्या होता है, अगर एक चीज मैं आपको बताऊंगा उससे आप क्लियर समझ जाएंगे। आपको याद होगा कि a प्लस आई बी, इसका कॉन्जुगेट क्या होता था? अगर आपको याद हो कि हमने कॉम्प्लेक्स नंबर में जो किया था, a प्लस आई बी का कॉन्जुगेट क्या होता है, a माइनस आई बी, यही करते थे ना। यही कॉन्जुगेट का कॉन्सेप्ट यहां लगा हुआ है। आपके पास इक्वेशन क्या है, x square by a square minus y square by b square equals one. ये किसके लिए था? ये हॉरिजॉन्टल Hyperbola या कहें कि ट्रांसवर्स Hyperbola के लिए था। इसका कॉन्जुगेट क्या होगा, माइनस से मल्टीप्लाई कर दीजिए, बस यही है। इसको माइनस से मल्टीप्लाई कर दीजिए, क्या आएगा, minus x square by a square plus y square by b square बराबर वन। तो ऐसे बन जाएगा y square by b square और minus x square by a square बराबर वन। बस यही इक्वेशन है इस Hyperbola की। करना क्या है आपको, अगर आपके पास x square by a square minus y square by b square है, आपको कुछ नहीं करना है, ए स्क्वायर बी स्क्वायर को बी स्क्वायर को वहीं रखना है, वाई को यहां ले आइए, एक्स को यहां ले आइए, ये बन जाएगा। ये आपकी क्या हो गई, कॉन्जुगेट Hyperbola की इक्वेशन हो गई। ध्यान रहे कि इसमें जो एसेंट्रिसिटी होती है वो होती है ए स्क्वायर ए स्क्वायर बराबर b square e square minus one, और इसका latus rectum two a square by b होता है। ध्यान रखिएगा, जो पिछले वाले का बताया था मैंने two b square by a बताया था, और इसका लेटेस्ट रेक्टम होगा two b two a square by b, और जो पिछला बताया था मैंने बी स्क्वायर बराबर a square e square minus one था। यहाँ पर जो इक्वेशन बन रही है एसेंट्रिसिटी अगर इससे निकालना चाहें तो ए स्क्वायर बराबर b square e square minus one. Okay, और बाकी चीजें मैं ऑलरेडी आपको समझा चुका था कॉन्जुगेट Hyperbola में। जैसे यहां पर अगर आप लेना चाहें ये वर्टेक्स क्या हो जाएंगे, वर्टेक्स इसमें हो जाएंगे जीरो प्लस माइनस ए, ठीक, ये क्या हो जाएगा, ये दोनों फोकस है, zero plus minus a e, ए ई। और एसेंट्रिसिटी मैं आपको बता चुका हूँ, लेटेस्ट रेक्टम मैं आपको बता चुका हूँ, तो ये सारी चीजें इस तरीके से इसमें चलती है। एक और फाइनल चीज बताता चलूँ आपको, वो ये है कि अगर आपका सेंटर जीरो जीरो नहीं है, अगर आपका यहाँ सेंटर जीरो जीरो नहीं होता तब आप क्या करते, तब आप कुछ नहीं करते। अगर सेंटर जीरो जीरो की जगह ये कोई एच के होता तो आपकी इक्वेशन बनती x minus h whole square by a square, इसी इसकी बता रहा हूँ, हॉरिजॉन्टल ट्रांसवर्स की बता रहा हूँ, minus y minus k whole square by b square बराबर वन। तो यही बात है सारी Hyperbola की। ओके, Hyperbola की डिस्कशन मैं कंप्लीट कर रहा हूं। बहुत शुक्रिया, बहुत मेहरबानी आप सभी की।